हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 6 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान के अनुच्छेद 5 का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अनुच्छेद 5 यानी कि पिछला वीडियो आपको यहाँ से मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 6 के बारे में। ये कहता है कि पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार, यानी कि जिस समय भारतीय संविधान तैयार हुआ था 1950 में, तो अपन ये माने 1950 में यानी कि 26 जनवरी 1950 को ये लागू हो गया था। हम ये माने कि जिस समय भारतीय संविधान तैयार हुआ था उस समय भारत दो हिस्सों में बटा हुआ था। कुल मिला के भारत का विभाजन हो चुका था, पाकिस्तान बन चुका था। ऐसे समय में पाकिस्तान के कुछ नागरिक ऐसे थे जो भारत में आना चाहते थे और भारत के कुछ ऐसे नागरिक थे जो पाकिस्तान जाना चाहते थे। तो ऐसे समय में जब भारत, जब पाकिस्तान के कुछ नागरिक ऐसे थे जो भारत में आना चाहते थे और यदि वो समय पर आ गए थे तो ऐसे समय में उनको नागरिकता भारत में दी जानी थी, इसलिए संविधान के अनुच्छेद 6 में इसका विवरण दिया गया है। क्या लिखा हुआ है कि पाकिस्तान से भारत की ओर आने वाले व्यक्तियों को नागरिकता किस प्रकार से दी जाएगी, यहाँ पर साफ-साफ शब्दों में बताया, तारीख सहित बता दिया गया है। क्या लिखा हुआ है इस संबंध में? इस संबंध में लिखा हुआ है कि अनुच्छेद 5 में किसी बात के होते हुए, अनुच्छेद 5 में कौन-कौन सी बातें हैं? वह व्यक्ति जिसका जन्म भारत में हुआ हो, वह व्यक्ति जिसके माता या पिता का जन्म भारत में हुआ हो, वह व्यक्ति जो 5 साल से जो है भारत में निवास कर रहा हो। ये सारी बातें पाकिस्तान के लिए भी लागू हैं कि पाकिस्तान में उस व्यक्ति का जन्म हुआ हो, पाकिस्तान में उसके माता पिता का जन्म हुआ हो, या पाकिस्तान में वो 5 साल से ज़्यादा समय से रह रहा हो और वो व्यक्ति भारत में आना चाहता हो और भारत में आ गया हो, तब ऐसे समय में उसको नागरिकता दी जाएगी। तो किसी बात के होते हुए अनुच्छेद 5 की, अनुच्छेद 5 में किसी बात के होते हुए कोई व्यक्ति जिसने ऐसे राज्य क्षेत्र जो इस समय पाकिस्तान के अंतर्गत है, भारत के राज्य क्षेत्र में प्रव्रजन किया है, यानी कि भारत में के राज्य क्षेत्र में आया है, इस संविधान के प्रारंभ से भारत का नागरिक समझा जाएगा। इस संविधान के प्रारंभ से यानी कि 26 जनवरी 1950 से जब ये लागू हो गया, उसके प्रारंभ से वह व्यक्ति जो है भारत का नागरिक माना जाएगा। लेकिन फिर ये भी जरूरी हो गया ना कि उस व्यक्ति को 26 जनवरी 1950 के पहले भारत में आना चाहिए था। देखो, हमारा जो देश है आज़ाद हो गया था 15 अगस्त 1947 को, संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, तो इस समय के अंतराल में जो गैप हुआ उसके अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति उतने समय में भारत, पाकिस्तान से भारत में आ गया है, तब ऐसा इसलिए लिखा गया है कि इस संविधान के प्रारंभ से, तो इस संविधान के प्रारंभ से यदि कोई व्यक्ति यहाँ आ गया है और वो रह रहा है, भले वो पाकिस्तान से आया है, तो यहाँ, यहाँ पर सीधे सीधे शब्दों में ये लिखा हुआ है, का और खा दो पॉइंट दिए गए हैं कि यदि वह अथवा उसके माता या पिता में से कोई अथवा उसके पितामह या पितामही, यानी कि, अ, पितामह या पितामही यानी कि दादा दादी समझ लो आप, मातामह या मातामही यानी कि नाना नानी समझें आप, में से कोई मूल रूप से इस अधिनियमित यानी कि भारत शासन अधिनियम 1935 में पारिभाषित भारत में जन्मा हो। भारत शासन अधिनियम 1935 का मतलब समझे आप, भारत शासन अधिनियम 1935 का मतलब अब 1935 में यह अधिनियम बना था, 1935 में अधिनियम बना था तब भारत का विभाजन नहीं हुआ था, तो भारत और पाकिस्तान जब एक ही थे, तो ऐसे समय में भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति जन्मा है या रह रहा है भारत में, तो ऐसे समय में ऐसे व्यक्ति को नागरिकता प्रदान की जाएगी। और यदि वो व्यक्ति, अ, भारत में आता है तो पॉइंट नंबर ख दिया हुआ है, पॉइंट नंबर ख में भी दो पॉइंट दिए हैं, एक और दो। तो पहला पॉइंट खा वाले का एक प-, पहला पॉइंट पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, जब वह व्यक्ति ऐसे हैं, कैसे हैं, जिसने 19 जुलाई 1948 से पहले इस प्रव्रजन, इस प्रकार प्रव्रजन किया हो, यानी कि वह 19 जुलाई 1948 के पहले भारत में आ गया हो। 19 जुलाई 1948 के पहले जो व्यक्ति भारत में आ गया पाकिस्तान से, उस व्यक्ति को, यानी कि तब यदि वह अपने प्रव्रजन की तारीख से भारत के राज्य क्षेत्र में मामूली तौर पर निवास कर रहा है, यानी कि वह व्यक्ति यदि 19 जुलाई 1948 के पहले से आकर के भारत में निवास कर रहा है, तब ऐसे व्यक्ति को भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। पहला पॉइंट हो गया खा का पहला पॉइंट। अब खा का दूसरा पॉइंट क्या कहता है, पॉइंट नंबर ख का दूसरा पॉइंट कहता है कि यदि वह व्यक्ति 19 जुलाई 1948 के बाद में भारत आया है और 19 जुलाई 1948 के पहले आकर के रहने लग गया, उसको तो नागरिकता दे देंगे, लेकिन जो व्यक्ति 19 जुलाई 1948 के बाद पाकिस्तान से भारत आया है, यह तो ऐसे समय में तब यदि वह नागरिकता के लिए, देखो यदि वह 19 जुलाई 1948 के बाद भारत आया है तो उसको आवेदन करना पड़ेगा अधिकारी के समक्ष कि साहब हम भारत की नागरिकता लेना चाहते हैं, ये लिखा हुआ है। तो इसको हम डिटेल में पढ़ रहे हैं थोड़ा सा। क्या है कि यदि वह नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारत की डोमिनियन सरकार, यानी कि गणतंत्र, गणतंत्र वाली सरकार जो है, सरकार द्वारा विहित प्रारूप में, यानी कि सरकार ने जो प्रारूप बनाया है उस प्रारूप में और उस रीति से उसके द्वारा संविधान के प्रारंभ से पहले ऐसे अधिकारी को जिसके द्वारा उस सरकार के प्रयोजन नियुक्त किया गया है, यानी, यानी कि सरकार ने जिस अधिकारी को नियुक्त किया है उस अधिकारी को 19 जुलाई 1948 के आने के बाद उसको आवेदन देना है। काय का आवेदन देना है कि साहब हम भारत की नागरिकता चाहते हैं, इस प्रकार से। तो आवेदन जारी किए जाने पर उस अधिकारी द्वारा भारत का नागरिक रजिस्ट्रीकृत कर लिया गया हो, यानी कि उनने आवेदन दे दिया हो 19 जुलाई 1948 के आने के बाद और भारतीय संविधान लागू होने के पहले आवेदन दे दिया गया हो और वह आवेदन रजिस्ट्रीकृत कर लिया गया हो, ले लिया गया हो कि हाँ भैया तुम्हारा आवेदन आ गया, अब ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति को भी भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। परंतु यदि कोई व्यक्ति अपने आवेदन की तारीख से ठीक पहले कम से कम 6 माह में भारत के राज्य क्षेत्र में निवास यदि नहीं कर रहा है तब इस प्रकार रजिस्ट्रीकृत नहीं किया जाएगा। यानी कि 19 जुलाई 1948 के आने के बाद उसको जो है कम से कम 6 महीने भारत में रहना है। 6 महीने भारत में रहने के बाद उसको आवेदन करना है और वह आवेदन रजिस्ट्रीकृत हो जाना चाहिए। अब मान लें 19 जुलाई 1948 के बाद आया कोई व्यक्ति, अब बाद का मतलब क्या समझो आप, वो ऐसा भी तो कर सकता है कि 19 जुलाई 1948 के बाद 19 जुलाई मतलब इस साल, डेढ़ साल, दो साल बाद आया हो। अब दो साल बाद तो संविधान लगभग लगभग लागू हो ही गया था, 26 जनवरी 1950 को लागू हो गया था। अब मान लेते हैं कि वो 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ, उसके एक महीने पहले ही आया हो, मान लो कि दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास को आ गया हो तब, और एक महीने बाद संविधान लागू हो गया, तो ऐसे समय में उस व्यक्ति का आवेदन रजिस्ट्रीकृत नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि शर्त यह है कि 19 जुलाई 1948 के बाद यदि कोई आया है वह 6 महीने तक भारत में रहना चाहिए और इसके बाद उसको आवेदन करना चाहिए अधिकारी के समक्ष, और अधिकारी द्वारा उसका आवेदन रजिस्टर्ड कर लिया जाना चाहिए। और रजिस्टर्ड कब किया जाएगा? वो 6 महीने की प्रोसेस, 6 महीने उसको रहना पड़ेगा तब होगा। तो इस प्रकार से हमने अध्ययन किया कि यदि कोई व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आया है और वह भारत में रहना चाहता है, तब ऐसे समय में यदि 19 जुलाई 1948 के पहले आ गया है तो, तो उसको भारत का नागरिक तो बना ही देंगे। लेकिन 19 जुलाई 1948 के बाद आया है तो 6 महीने तक उसको यहाँ रहना पड़ेगा और इसके बाद वो आवेदन करेगा अधिकारी के समक्ष, अधिकारी उसको रजिस्टर्ड कर लेगा और ऐसे समय में जो रजिस्टर्ड आवेदन है उन सभी को भारतीय नागरिकता दे दी जाएगी अनुच्छेद 6 के अनुसार। इस प्रकार से हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 6 के बारे में। यदि आप अनुच्छेद 7 का अध्ययन करना चाहते हैं, यानी कि अगले अनुच्छेद का अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अगला अनुच्छेद भी मिलेगा।
संविधान के संपूर्ण वीडियो भी मिलेंगे, सीआरपीसी के संपूर्ण वीडियो और आईपीसी के भी संपूर्ण वीडियो यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।